इंडियन पेमेल लीग मैच जोकी होने वाला है भाई पंदरवा मैच RCB वसिस लखनव जाइंस भाई ये मैच होने वाला है बैंगलोर में और यहां पर तीन मैच जो लास्ट तीन मैच हुए यहां पर चेज हुए तो भाई यहां पर जो टीम तॉच जीतेगी वो सीधा बॉल देता हूं जो लास्ट तीन सालों में जो इनके हैट्वेड मैच हुए है इसके बेस पर आपको टीम बनाने में इजी होगी फिलाल 10 अपरेल 2023 को वा था आरसी बी वसिस गुजरा जैंस लखनाओ जैंस जो की आरसी बी ने मनाये थे 212 ठीक है ना और दो विकट पे और वीस और लखनाओ नहीं बनाये दो विकट पे 213 रन नो विकट वीस ओवर मतलब लखनाओ जीत की थी और सबसे ज्यादा प्रफ्रोंस किस ने किया था वाई विराट कोली जो कि अभी दो मैचों में इस ग्राउंड पे लगातार 50 मार चुका है कि कप्तान वाइस का दाविदार ह सब्सक्राइब में 44 पे 61 है फाब डूपलेशी 46 पे उन्यासी और ग्रेंड मैक्सवल 39 पे 69 और मोहमद सेराज चार ओवर तीन विकट और करन सर्मत तीन ओवर एक विकट मतलब देख रहे हो और लखनाओ की टीम से कौन था प्रफूमंस तीस बोलों पे 55 रन मारकर स्टोनिक 19 गेंद पे 62 रन भाई निकुलस पूरन और भाई 24 गेंदों पे 30 रन आयूस बदोनी और अमित मिस्रा दोवर अठार रन एक विकट फिलाल यह था आरसी बी ने बनाए 207 रन और लखनाओ ने बनाए 193 रन इससे पता चलता है दोनों टीमें आपस में क्या ही सांदर स्कोर क्रेट करती है विलाल देखो विराट कोली 24 पे 25 और आजद पाटेदान ने 100 मारा था 54 पे 112 और दिनेश कार्तिक 23 पे 37 फिनिशर का रोल कर रहा है एक विकट और लखनाओ की टीम से प्रहूंस किस ने कहा था केल राउल उन्यासी रन 58 गेंदों पे दीपक उड़ा 45 रन 26 गेंदों पे एम खान चार ओवर 25 रन एक विकट कुनाल पांडिया एक विकट 49 रन चार ओवर विश्णोई एक ओवर एक विकट 45 रन चार ओवर फिल एक विकट के और एलेजी ने मना एक तो हाट रन जो कि दस विकट पिलाल परफॉमंस अपसे ज़्यादा किसने किया था विराट कोली 30 पे 33 रन फाव डूपलेशी 40 पे 44 रन मुहमत सिराज मैक्स्वेल और करन सर्मा तीनों मैक्स्वेल और मुहमत सराज एक एक लेगे थे औ और करन सर्मा दो विकट ले गया था फिलाल ल्हस्जी की टीम से किषटा गोतम तेरह पर टैईस रन कुनाल पंडिया ग्यारा पर 14 नवीनिल लुहक चार ओवर तीन विकट रभी विष्णोई चार ओवर दो विकट अमित मिस्ट्रा तीन ओवर दो विकट और किस्वेल गोत अच्छा खाथ से स्कोर बनेगा और मैंने लास्ट सीजन के आपको मैच इसके वह दिखा दिए फिलाल टीम बनाने में असानी होगी फिलाल हम टीम करेट करके दिखाते हैं हाँ भाई RCB और लखनों फिलाल देखो विकड कीपर में केल आओ लास्ट मैच में कप्तानी नहीं किया था सब्सीटूड में था मगर हैट टो हैड रिकोर्ड बहुत ही शांदर है और इस ग्राउंड पर बैटिंग करने में बहुत इंजॉई मिलेगा केंटन डिकोग भाई विकड कीपरिंग करता हुआ दिखेगा प्लस ओपनिंग बैटिंग करेगा शांदर फोर्म में निकलेस पूरन भाई दोनों मैचों में बहुत तगडी बैटिंग करके गया आप देख सकते हो एक में बानमे पोइंट एक में त्यत्तर पोइंट और किंटन डिकोग आपको प्लस विकड की प्रिंग से पॉंट देता हुआ दिखेगा इने इसकार्थिक जिसने तीन मैचों में दो मैच में प्रफॉंस करके गया इनके खिलाब और रीसेंट फॉर्म पोइंट 45 पोइंट 30 पोइंट हर मैच से 35 पोइंट आपको देता हुआ दिख रहा है 17 पोइंट 124 पोइंट और 27 पोइंट दो जो कि दो लास्ट मैच हुए इस ग्राउंड पे कितने में रण मारके गया विराट पोली एक में 69 तिरासी रन चार चक्के चार चोके और 49 गैन 77 रन मतलब दोनों मैचों में इस ग्राउंड में सांदर प्रफॉंस करके गया और कप सब्सक्राइब दो मैच में अनलक्की आउट हुआ है बहुत तगला बैसमेन है चलेगा तो लंबा चलेगा इसलिए मैंने फाप डूपलेस लिए देवदर पडिकल बहुत तगला बैसमन है मगर अभी दो मैचों में फॉर्म थोड़ा उपा नीचे जा रहा है चलेगा तो लंबा परफॉंस करता हो देखेंगा राजत पाठीदार भाई तीन मैच में एक मैच खेला जिसमें इसने सोरन मारा है तो भाई आज गिरंटी कह रहा हूं आज फास्टाउन खेलता हो देखेंगा तो ग्रैंड लीग में कप्तान वाइस का धाविदार आएगा ठीक है ना दो अमरों जोकी एक्स वेक्टर में आता है और लास मैच में आता अपनी टीम को जिता के गया दिनेश कारती के साथ आठ पे 17 और मैंने एक प्ले नहीं बताया दीपक उड़्डा लाज पहले मैच में एक्सवेक्टेड में आता शांदर बैटिंग करें गया था तेरह चास्वेक्ट देखें चारा मारकार स्टोरिंग बाइट्टो एड में रिकॉर्ड अच्छा है और कभी भी एक से दो वर डालके विगाड आपको दिला सकता है क्रिस ग्रिन लेना ही लेना है भाई फास्ट डाउन खेल रहा है और आपको एक से दो वर डालता हुआ लेगा बाकी में आपको रिकॉर्ड बता दो का टेंशन मतले ना फिलाल देखो गेनबाजी की तरफ चलते हैं तो एड में सबसे ज्यादा शांदर पर्फॉमेंस है मौमस सिराज का जो कि भाई इनके खिलाब हर मैच में एक से दो विकट लेके जाता ही जाता है अभी विश बनोगा ठीक है ना यह चीज बढ़िया रहेगा अजारी जोसब भाई बहुत तगड़ा के इंबाज है अभी तीनों मैचों में उतना खास प्रफॉम्स करनी पाया चलेगा तो लंबा चलेगा यास द्याल जो कि आर सीबी के लिए बहुत तगड़ी के इंबाज डाल रहा और अच्छा गेंबाज है भाई अब मैं तो यह कहा रहा हूं एलेज़ी एस जोंसन को खिलाए भाई गावा घमन तोड़के हैं करन सर्मा जो कि भाई हर मैच में एक विकट लेके जाता है इनके खिलाब अच्छा रिकॉर्ड है विजया विजया अच्छा स्पीनर है चार है जो डालता है तो एक विकट तो आक को लेकर फेशर सोरी मोशिन खान भाई मोशिन खान आच्छी स्वियंग डाल रहा एक से दोविकट हर मैंच में लेके जा रहा है नहीं बोल से अच्छी डाल रहा है अगर जो कि लाश्में गट लेज़ा उससे पहले दो मैच फुल कि एम सिदार जो कि दो वर स्पिन डलवाए थे दोनों वर में पिटा था इसलिए दो वर नहीं मिला माना अभी यह मानब जो है कि भाई बहुत तगड़ी गेंबा डालता है अभी मुझे नवीनुल हक और मानब पे थोड़ा कन्फूजन है फिलाल में अभी नवीनुल हक के साथ जा रहा हूं जो कि मुझे बहुत बढ़िया लगता मगर मानब भी अच्छा उप्चन है फिलाल देखो बाई कप्तान वाइस में तो के लिए रहे मैं विराड कोली के साथे 10 का रहे केल रहूल का भी और अच्छा का सा रहा साधी 13 का निकलस पूर्ण तो दो मैंसी आपर जोड़ी डूब्ल अच्छी फों में नहीं है आप में आसे करीस घृन कभी आ रहा है मैक्सवल पाण कर अब या रहा है कुनाल पांड़े कभी आ रहा है स्टोनिंक तो फिलाल में अभी किंटेंट डिकोउक और विराट कोली को कप्तान वहीं बना रहा हूं फिलाल देखो पडिक्शन टीम केल डाउल है केंटेंट डिकॉप है निकुलस पुरन है विराट कोली है फार्म डूपलेस है ग्रेंड मैक्सवल मारकर स्टोनिक क्रिस ग्रीन कुनाल सब्सक्राइब करेंट के साथ मिलते हैं जाइस फाइनल टीम के साथ